आसियान के 10 देशों और चीन, जापान सहित कुल 15 देशों ने एक बड़ा क्षेत्रीय आर्थिक समझौता यानी RCEP किया है। भारत को भी आमंत्रण मिला था, लेकिन देश हित का हवाला देकर मोदी सरकार ने इस समझौते से बाहर रहने का निर्णय लिया। लेकिन इस समझौते से भारत का बाहर रहना सही है या नहीं, इसको लेकर कांग्रेस में भ्रम की स्थिति है और उसके नेता अलग अलग बयान दे रहे हैं। इसे दुनिया का सबसे बड़ा समझौता बताया जा रहा है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता आनंद शर्मा ने भारत के इससे बाहर रहने को दुर्भाग्यपूर्ण और गलत सलाह पर आधारित और रणनीतिक भूल बताया है। तो वहीं पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने कहा कि इस पर संसद में बहस होनी चाहिए थी, लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि पार्टी में इस पर आम राय बनने के बाद ही कुछ कहेंगे। दूसरी तरफ़ पूर्व पर्यावरण मंत्री जयराम रमेश ने कहा कि RCEP वास्तव में रीजनल चाइना एक्सपेंशन प्रोग्राम है और इसमें शामिल न होकर भारत ने सही काम किया है।